तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel HP tuition classes में। तो बच्चों, आज हम आपके सामने लेकर आए हैं day 38 subject mathematics, book का नाम है हमारा गणित, जो कि क्लास 6, 7 एंड 8 तीनों के लिए है। तो समर कैंप में यही बुक पढ़ाई जा रही है। तो काफ़ी बच्चों का डाउट है कि सर डे 38 प्रोवाइड करो, क्योंकि उसमें कुछ क्वेश्चन है जिसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न है, I mean doubt है, तो जिससे कि वो डाउट क्लियर हो सके। तो वीडियो को आप एंड तक देखना बिना स्किप किए हुए, ताकि सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाएं। टॉपिक है प्रतिशत, साधारण ब्याज और छूट, जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं वन बाय वन करके क्वेश्चन और साथ में इनके सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है कि निम्न प्रतिशत को भिन्न में बदलें। पहला क्वेश्चन है 45% है। जब भी परसेंट में कोई नंबर हो, डिजिट दी हो, तो आपको बाई 100 यानी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए बटे 100 लगाना है उस नंबर के नीचे। तो यहाँ पर 45 है तो लिखेंगे 45 बटे 100, ठीक है, यानी कि 45 बाई 100। ये आपका आंसर कंप्लीट हो चुका है। बट अगर आपको शॉर्ट टर्म में लिखना आता है किसी भी नंबर को, तो आप शॉर्ट भी कर सकते हो, बट ध्यान रखना नंबर ऐसा हो कि उस नंबर के टेबल में यानी पहाड़े में ऊपर का भी नंबर आए और नीचे वाला भी आए, मतलब 45 भी आए, 100 भी आए, मतलब जिसको बोलते हैं अंश और हर, न्यूमरेटर डेनोमिनेटर दोनों आना चाहिए, ठीक है। तो नंबर ऐसा है 5, ठीक है ना। अगर हम 5 का टेबल काउंट करेंगे तो 45 आएगा 9 पर, 5 9 जा 45, मतलब 5 नीम 45। सेम प्रोसेस 100 आएगा 20 पर, यानी 5 के टेबल में 5 के पहाड़े में जो 100 है वो कितने पे आएगा, 20 पर आएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपको शॉर्ट टर्म में लिखना नहीं आया तो यही आपका आंसर है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये फर्स्ट हो गया आपका। सेकंड 75%, तो यहाँ पर फिर से 75 बाई 100 आपको यूज़ करना है। अब शॉर्ट टर्म में इसको करने के लिए आपको नंबर चूज़ करना है, वो नंबर हमारा है 25। 25 के टेबल में 75 आता है 3 पर, यानी 25 के पहाड़े में 75 आता है 3 पर, तो 25 तिया 75 और 100 यानी कि 100 आता है 4 पर, 25 चौके 100 तो 4 आ जाएगा, 3/4 यानी कि 3/4 आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपको शॉर्ट टर्म में लिखना नहीं आया तो आप यहीं पर यानी 75 बाई 100 लिख कर छोड़ देना, आपका आंसर राइट है। क्लियर है। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट एंड सेकंड हुआ। अब अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 2।
क्वेश्चन नंबर 2, कीर्ति क्रिसमस पर अपने घर में एक क्रिसमस ट्री लाना चाहती थी। बाजार में उसने देखा 200 रुपये के ट्री पर 30% की छूट थी। बताएं कीर्ति ने क्रिसमस ट्री कितने रुपए में ख़रीदा। तो सबसे पहले क्रिसमस ट्री की कीमत कितनी, 200 रुपये, छूट कितना है 30% यानी कि 30%। ठीक है, तो अगर हम 200 का 30% निकालेंगे तो ध्यान रखना 200 पर 200 रहेगा, का को हटाकर यहाँ पर गुणे का निशान, 30 पर 30 रहेगा, बटे 100 यानी कि 100 लगाएंगे। अब यहाँ पर देखो ईजिली 2 0 से 2 0 कट हो गया, नीचे एक की कोई वैल्यू नहीं होती, 2 को 30 से गुणा कर दो 60 आ गया। ये छूट आई 30% की छूट यानी कि 60 रुपये की छूट है। तो 200 कीमत है, तो क्या करेंगे हम 200 में से 60 माइनस कर देंगे तो आंसर मिलेगा 140, 140 रुपये। ठीक है, तो ये हमारा आंसर नंबर सेकंड हो जाएगा। इस प्रकार आपको लिखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्लियर है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक माचिस की डिबिया में 50 तीलियां थी, उसमें 16 तीलियां रिंकी ने जला दी, बताएं उसने कितने प्रतिशत तीलियां जला दी। तो आगे देखो, तो कुल तीलियां बराबर 50 यानी कि कुल तीलियां जो हैं 50 हैं, 50 हैं, जलाई गई तीलियां 16 हैं। तो प्रतिशत निकालना है हमको, तो टोटल 50 यानी 50 नीचे रहेगा और जितनी जलाई गई हैं 16 ऊपर, यानी 16/50, और परसेंट के लिए मल्टीप्लाई यानी इंटू लगाकर 100 लगाना पड़ेगा। इजीली कटेगा, 50 एकम 50 यानी 50 1 जा 50, 2 जा 100 कट गया। अब बचा 16 और 2, 16 को 2 से गुणा करेंगे यानी 16 2 जा 32% हमारा आंसर आएगा। क्लियर है, आंसर नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 4, सत्यम के पास 50 रुपये के तीन, 50 रुपये के तीन यानी 50 रुपये के 3 नोट, तो 50 गुणे 3 150 हुआ। फिर 20 रुपये के 5, तो यानी 20 रुपये के 5 नोट हैं, 20 रुपये की 5 तो 20 रुपये की 5 नोट, 20 गुणे 5 यानी 100। फिर 5 रुपये के 10, तो 5 रुपये की 10 नोट, 5 गुणे 10 50, अलग अलग करके इसको हमें लिखना है। कटे फटे नोट हैं तो पहले कन्वर्ट कर लिया गया, 50 रुपये की 3 नोट, 50 की 3, 50 दिया 150, 20 की 5, 20 पंचे 100, 5 रुपये की 10 तो 5 धाम 50। टोटल अगर हम करेंगे तो ये कितने हो जाएंगे 150, 150 मतलब 150, सॉरी 150 150 प्लस 100 प्लस 50 आ जाएगा 300। ठीक है, 150 50 200 100 300 हो गया। ठीक है, अब देखो सबसे पहले कह रहा है कि इन नोटों को बदलने पर 10% कम रुपए मिले, तो सबसे पहले 300 टोटल हमारे पास रुपए हुए ऐड करने पर, तो 300 का 10% अगर हम निकालेंगे तो 300 गुणे 10/100, तो ये कटेगा, 2 0 2 0 कट गया, 3 बचा और 10 बचा, 30 दाम 30, यही आएगा ना, 30 दाम 30। अब क्या करना है, ये 30 आ गया तो टोटल हमको पता है कि रुपए हमारे पास 300 हैं, तो 10% कम मिलेगा, मतलब 30 रुपये कम मिलेगा जो हमने निकाला। तो 300 में से 30 माइनस करोगे तो 270 यानी 270 रुपये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आंसर नंबर 4 हो जाएगा ये, आंसर नंबर 4। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 5, हैरी ने 300 रुपये 10% वार्षिक ब्याज पर ब्याज की दर से एक वर्ष के लिए उधार लिए। एक वर्ष बाद हैरी को ब्याज के रूप में कितने रुपए चुकाने होंगे? तो ध्यान से देखो, मूलधन कितना है यानी प्रिंसिपल पी 3000, रेट यानी दर कितनी है 10%, समय टाइम कितना है एक वर्ष यानी एक साल। तो सबसे पहले हम साधारण ब्याज निकालेंगे। फॉर्मूला क्या होता है साधारण ब्याज का? मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा 100। मूलधन पर 300, दर पर 10, समय पर 1/100। ध्यान से देखो, 2 0 2 0 कट गया, 30 और 10 का गुणा करेंगे और फिर 1 से करेंगे 300 रुपये आएगा। तो पैसे देगा बराबर 3000 तो साफ साफ है, और 10% ब्याज, तो ब्याज के हिसाब से 300 और ज़्यादा दे रहा है, तो 3000 में 300 ऐड कर देंगे, 3300 रुपये यानी 3300 रुपीज़ उसको पे करने पड़ेंगे। तो ये आपका आंसर नंबर कौन सा हो गया, 5। क्लियर है। तो पहले साधारण ब्याज निकाल लेंगे बच्चों फॉर्मूले से, तो वो आएगा 300, तो 3000 तो देना ही पड़ेगा, उसमें 300 ब्याज भी जुड़ेगा, 3300 आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आलिया ने बाजार से 15 अंडे खरीदे, जिनमें से 3 अंडे टूट गए। टूटे हुए अंडों का प्रतिशत बताएं। अंडे खरीदे 15, टूट गए 3, तो प्रतिशत टोटल नीचे होता है, 15 नीचे होगा, 3 टूट गए ऊपर, और गुणे 100 से हम मल्टीप्लाई करेंगे उसको, यानी गुणे 100। तो सीधा सा हिसाब है, अगर 100 को 3 से गुणा कर दो तो आ जाएगा आपका 300, और बटे नीचे 15 लगा दो, डिवाइड करोगे तो 15 एकम 15, 15 दूना 30, 1 0 बचेगा 20, मतलब 20% आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, फिर से देख लो, 100 को 3 से कर लेना गुणा, 300 हो जाएगा, और उसके बाद में नीचे 15 डिवाइड कर लेना, 20 आ जाएगा। ठीक है, 20%। ठीक है, तो टोटल इतने ही क्वेश्चन थे। तो इसी के साथ टोटल 6 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। I hope सारे क्वेश्चन आपके अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फिर भी कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो, वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। इसके बाद में अगर आपको किसी भी डे में आपको कोई दिक्कत है, टोटल 68 डे हैं, ठीक है, तो आप कमेंट में बता सकते हो, मैं उस डे की वीडियो आपको ज़रूर प्रोवाइड करूंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.